Welcome all of you from an important episode. एक महत्वपूर्ण एपिसोड के साथ इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्त यूट्यूब के अलावा टीचिंग प्रोफेशन से जुड़े हैं तो आज का यह एपिसोड आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट हो सकता है, क्योंकि इसमें हम देखते हैं कि टीचर्स डायरी को किस तरह से मेंटेन करना है। इससे पहले के एपिसोड में मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि आपको एडमिशन फॉर्म किस तरह से भरना है, एस आर रजिस्टर कैसे भरना है और टीसी रजिस्टर को किस तरह से मेंटेन करना है, जिसमें मैंने ऑलरेडी वीडियोज बना रखे हैं,
जिसका लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन पर उपलब्ध है। इसके अलावा अगर आप बीएड सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं तो भी आपके सिलेबस में आता है कि टीचर्स डायरी कैसे मेंटेन करना है। वैसे भी नए शिक्षा सत्र में अब यही काम होना है कि हमें नया रजिस्टर मेंटेन करना है, नई डायरी मेंटेन करनी है।
आपको इस तरह से दिखा देता हूँ। तो ज़्यादा क्लियरिटी के लिए इसके हमें बैक कैमरे पर चलना पड़ेगा और इसमें एंट्रीज को किस तरह से फिलअप किया जाता है, क्योंकि कई बार इसकी आपसे डिमांड भी की जाती है। इस पर टीचर्स के द्वारा किए गए काम का लेखा जोखा होता है। जिस तरह से स्टूडेंट डायरी होती है जिसमें स्टूडेंट के द्वारा किए गए काम का लेखा जोखा होता है या उसको जो होमवर्क करते हैं, डेट वाइज एंट्री होती है, उसी तरह से टीचर्स के द्वारा अगर आपकी नई नई ज्वाइनिंग है अथवा आपको उतना आइडिया नहीं है कि इसको किस तरह से भरना है, तो इसमें मैं प्रॉपर तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आइए चलते हैं बैक कैमरे पर और आज कुछ नया सीखते हैं।
हमारी टीचर्स डायरी होती है, इसका फॉर्मेट अलग अलग स्टेट के हिसाब से अलग अलग हो सकता है, जिसमें कुछ इंस्ट्रक्शन लिखे होते हैं कि आपको स्टूडेंट को किस तरह से पास करना है और उसको ग्रेस पार मार्क वगैरह किस तरह से करने हैं। उसके बाद क्या इसमें नियम है और किस तरह से, जैसे आजकल हमारा एग्जामिनेशन के बाद हमारा स्टूडेंट के मार्कशीट बनने हैं, तो मार्कशीट बनने का भी इसमें तरीका इस तरह से लिखा। इसके अलावा जो सब्जेक्ट होते हैं कुछ ऐच्छिक होते हैं, कुछ अनिवार्य होते हैं कि आपको इस नियम के अनुसार ही अपने स्टूडेंट को नंबर देने हैं और इस तरह से इंस्ट्रक्शन इसमें लिखे हुए हैं, इसको आपको अच्छी तरह से पढ़ लेना है। इसके बाद हम आते हैं इसके फ्रंट पेज पर। यहाँ से हमारा ये काम शुरू होता है। जैसे अब हमारा शिक्षा सत्र चलेगा, ये तो निकल चुका है, हम ये मान के चले, तो हमारा शिक्षा सत्र इसमें आता है तेईस चौबीस आएगा हमारा, ये अप्रैल से लागू होगा। इस तरह से आपको यहाँ पर लिख लेना है और ये केवल वैलिड रहेगा, अगले नेक्स्ट शिक्षा सत्र के बाद ही आपको नया मेंटेन करना पड़ेगा। यहाँ पर आपका आ जाता है शिक्षा सत्र। इसके बाद आता है जिस स्कूल पे आप पढ़ा रहे हैं उसका नाम आ जाता है। सपोज यहाँ पर मैं अपना स्कूल का नाम लिख लेता हूँ।
यहाँ पर आपका विकास खंड आता है और इसके बाद आता है डिस्ट्रिक्ट, जो भी आपका विकास खंड है आप उस हिसाब से लिखेंगे। एंट्री आप हिंदी अथवा अंग्रेजी किसी भी भाषा में कर सकते हैं, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होता है। इसके बाद अगली एंट्री है, यहाँ पर आपका खुद का नाम आ जाएगा। इसके बाद आता है आपका यहाँ पर डेजिग्नेशन आता है। कई जगह क्या होता है, आपको टीचिंग के अलावा भी कुछ काम करने होते हैं, तो यहाँ पे आपका डेजिग्नेशन आ रहा है। डेजिग्नेशन में सपोज मेरा यहाँ पर डेजिग्नेशन है क्लरिकल कम टीचर्स का, तो मैं अपना लिख रहा हूँ। आपका जो भी डेजिग्नेशन है, जिस तरह का भी आपका काम है, यहाँ पर आपको लिखना है। ये एंट्री हमने यहाँ पर फिलअप कर दिए। नाम आ जाएगा, यहाँ पर आपका डेजिग्नेशन आ जाएगा, यहाँ पे स्कूल का नाम आ जाएगा और यहाँ पे आपका एजुकेशन सेक्शन आ जाएगा। ये अगला आता है हमारा यहाँ पर, जहाँ से हमें लिखना होता है। इसका क्लास टाइम टेबल है, पहला पीरियड से लेकर के ज़्यादातर इसमें आठवीं पीरियड होता है, इसके अलावा कोई एक्स्ट्रा पीरियड है तो उसका यहाँ पे डिटेल होता है। सोमवार, मंगलवार, बुधवार, इस प्रकार से दिनों की संख्या होती है। क्लास के हिसाब से डिटेल्स में हम यहाँ पर लिखते हैं। टीचर्स का डिटेल हम यहाँ पर फिलअप करके आपको बताते हैं कि टीचर्स का डिटेल इसमें किस तरीके से दिया जाता है। आपके टीचर हैं, उनका नाम मैंने यहाँ पे लिख दिया है। मेरा जो है क्लेरिकल कम असिस्टेंट टीचर है, तो उनके अगर कोई फीमेल टीचर है तो यहाँ पर उनके हस्बैंड का नाम आता है, अगर मेल है तो उनके पिता का नाम आता है। इसको आपको आपको ये ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर ये मेल है तो मेल में इनके पिताजी का नाम ही आएगा, जो भी इनका नाम है। इस हिसाब से इनकी डेट ऑफ बर्थ आता है। ये इनका डेजिग्नेशन क्या है, लेक्चरर है, टीचर है या असिस्टेंट टीचर है। यहाँ पे लेक्चरर है तो हमने लिख दिया है। इनका सब्जेक्ट क्या है, केमिस्ट्री है तो आप केमिस्ट्री लिख देंगे, जो भी सब्जेक्ट होता है इनका। जो भी इनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है यहाँ पे आती है। और प्रथम यहाँ पे ये जरूरी है, प्रथम नियुक्ति तिथि व पदनाम, अर्थात उन्हें पहले सबसे पहले टीचिंग की ज्वाइन कब किया और किस डेजिग्नेशन पे है, किस स्कूल से किया और किस तारीख को किया यहाँ पर है। और इसमें वर्तमान पद पर इस समय जो काम कर रहे हैं वो किस तारीख से कर रहे हैं। और स्थायी नियुक्ति तिथि में इसमें वही तिथि आती है जो उन्होंने पहले ज्वाइन की हुई होती है, ये आज वाली तारीख नहीं आएगी। इससे इससे ज़्यादा वरिष्ठता क्रमांक इसमें कब क्या है, यहाँ पर इनका स्थायी पता आ जाता है जो है उनका परमानेंट एड्रेस। यहाँ पर परमानेंट एड्रेस और लोकल एड्रेस सेम होता है, तो इसको हम एज एवं लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर आता है। यहाँ पर सेवा काल अर्थात पहला अपॉइंटमेंट तारीख से वो उनका सेवा काल माना जाता है, फर्स्ट अपॉइंटमेंट उनको कब मिला है। यहाँ पर इनका इस हिसाब से हम देंगे Serial number one two three कितने स्कूलों में आपने एजुकेशन का काम किया, कब से किया, कब तक किया है, और जो जो सब्जेक्ट पढ़ाए जाए हैं गए हैं उसका डिटेल यहाँ पर फिलअप कर देना है। इस पहले हम इन एंट्रीज को पूरा कर लेते हैं। आपके एकेडमिक क्वालिफिकेशन है, पहले आप पहली बार आप कहाँ पर अपॉइंटमेंट थे, वहाँ पर आपका डेजिग्नेशन क्या था, इस समय आप कहाँ पर उसका डेजिग्नेशन क्या है, परमानेंट अपॉइंटमेंट लेटर आपको कब दिया था, इसमें आपकी जो सीनियरिटी है उसका क्रमांक क्या है। इस तरह से जो आपका स्थायी पता है, आप जैसे स्थायी पते पर रहते हुए आ जाएगा। कई बार हमारा स्थायी पता और लोकल एड्रेस सेम होता है तो वहाँ पर एज एवं लिख देंगे। यहाँ पर आपका टेलीफोन नंबर आता है। यहाँ पर उन विद्यालयों का नाम आता है जहाँ पर उससे पहले आपने अपने सेवाएँ दी होती है, कहाँ से कब तक और क्या सब्जेक्ट आपको पढ़ाए गए हैं और आपने किस किस क्लास को पढ़ाया गया, वो डिटेल यहाँ पे होता है। कक्षा समय सारणी का जहाँ तक संबंध है वो फिलहाल हम फिलअप नहीं कर रहे क्योंकि हम नेक्स्ट जो एजुकेशन ईयर होता है हम अप्रैल पे करते हैं और ये जो हमारा पीरियड है, पीरियड का सिलसिलेवार हिसाब इसमें लिखा जाता है इस तरीके से। तो यहाँ से हो गया। इसके बाद एकेडमिक काम के अलावा अगर आपका कहीं पर खेलकूद वगैरह होता है तो उसका डिटेल हमें यहाँ पर देना होता है, किस तरह से कितने हमें इसके अलावा खेलकूद के अलावा भी कई बार हमें ट्रेनिंग के लिए बाहर जाना पड़ता है तो वहाँ पर हमें लिखेंगे हमें किस तरह का प्रशिक्षण दिया गया है। प्राइवेट स्कूल वाले जो है इसको हिंदी में भरते हैं और इसमें ये अवधि होती है और जो भी जहाँ जिस स्कूल में हमें ट्रेनिंग के लिए भेजा गया है वो हम लिख देंगे। जो भी क्लास आपको पढ़ाना है, सपोज मैं कक्षा नौ वालों को पढ़ाता हूँ, कक्षा नौ को यहाँ पे लिख देता हूँ। उसके बाद मुझे आज मैथ्स पढ़ाना है। यहाँ पर जो भी हमारा पाठ्यक्रम है, जो भी हमें पढ़ाने को दिया गया उसका डिटेल हमें यहाँ पे आएगा। ज़्यादातर हमारा वही होता है, एन सी ई आर टी पाठ्यक्रम होता है, तो एज एन सी ई आर टी पाठ्यक्रम में भी हमें सब्जेक्ट वाइज बताना होता तो हम उसको यहाँ पे लिख देते हैं। उसके अलावा अगर हम आपको अगली कक्षा कोई दी गई है तो उसका डिटेल आपको यहाँ पर सिलसिलेवार तरीके से लिखना होता है। सेम टू सेम है, इसमें केवल संख्याओं का अंतर है, तो आपको ये डिटेल से इस तरह से इसमें भरने होते हैं। अब इसके बाद इसके स्टूडेंट का हमें इसमें रिकॉर्ड लिखना होता है, तो इस तरीके से जो भी हम रिजल्ट बनाने से पहले इसमें एंट्रीज करते हैं वो यहाँ पर आपको लिखना होता है। सपोज मेरा यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं, क्रम संख्या नंबर एक, कक्षा की परीक्षा है, कक्षा छः की हमने परीक्षा ली है। इसमें छात्र छात्रा का नाम यहाँ पर आ जाएगा, स्टूडेंट है तो छात्र का नाम, छात्र का नाम। The most important thing, school में कभी छुट्टी होती है या गजिस्टेड हॉलीडेज होती है, किस कक्षा में है, और इस तरह से इसकी एंट्री करनी होती है। और इसमें कुल कितने लेसन प्लान है उनका भी डिटेल हमें यहाँ पर मेंशन करना होता है।
And that's the end this episode. अगले वीडियोस के साथ अपडेट रहने के लिए यूट्यूब ऐप के बेल आइकन को ऑल पर हिट कर दें। इसी तरह का नॉलेजफुल कंटेंट आपको इस चैनल पर मिलता है। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी।